नमस्कार, मैं प्रिया। आज है चार नवंबर। चले जानते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों को। दूसरे चरण के बिहार विधानसभा चुनाव में हुए कुल मिलाकर अनुमानित चौवन दशमलव शून्य पाँच प्रतिशत वोट। बिहार विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण के तहत मतदान की प्रक्रिया पूरी कर ली गई है। बीते दिन किए गए अनुमानित मतदान की बात करें तो पश्चिम चंपारण में पचपन दशमलव नौ नौ फीसदी, पूर्वी चंपारण में छप्पन दशमलव सात पाँच, sheohar में छप्पन दशमलव शून्य चार, Sitamarhi में संतावन दशमलव चार सात, Madhubani में बावन दशमलव छह सात, Darbhanga में चौवन दशमलव एक पाँच, Muzaffarpur में उनसठ दशमलव नौ आठ, Gopalganj में पचपन दशमलव शून्य नौ, Siwan में इक्यावन दशमलव आठ आठ, saran में चौवन दशमलव एक पाँच, vaishali में इक्यावन दशमलव नौ तीन, samastipur में छप्पन दशमलव शून्य दो, Begusarai में अंठावन दशमलव छह सात, khagaria में छप्पन दशमलव एक शून्य, Bhagalpur में चौवन दशमलव पाँच चार, nalanda में इक्यावन दशमलव शून्य छह, वहीं राजधानी Patna में अड़तालीस दशमलव दो तीन फीसदी मतदान हुए। बीपीएससी असिस्टेंट इंजीनियर भर्ती परीक्षा हुई स्थगित। बिहार लोक सेवा आयोग ने 12-13 दिसंबर 2020 को होने वाले असिस्टेंट इंजीनियर परीक्षा को स्थगित कर दिया है। यह परीक्षा स्टैंड इंजीनियर चार दो हज़ार उन्नीस भर्ती के तहत होनी थी। आपको बता दें, बीपीएससी के आधिकारिक नोटिस के अनुसार कुछ जरूरी कारणों के चलते इस परीक्षा को स्थगित किया जा रहा है। बीपीएससी असिस्टेंट इंजीनियर परीक्षा इलेक्ट्रिकल और सिविल असिस्टेंट इंजीनियर भर्ती परीक्षा के साथ ही होगी। यह परीक्षाएं ऑनलाइन मोड से होगी। इससे पहले माना जा रहा था कि यह परीक्षा ऑफलाइन मोड से होगी। इससे पहले यह माना जा रहा था कि यह परीक्षा ऑनलाइन मोड से होगी। आयोग के अनुसार यह परीक्षाएं अब 20 मार्च 2021 शनिवार और 21 मार्च 2021 रविवार को आयोजित किए जाने की संभावना है। सभी परीक्षार्थी बीपीएससी की आधिकारिक वेबसाइट www.bpsc.bih.nic.in पर जाकर सारी जानकारी ले सकते हैं। राजधानी Patna के Patna प्लानिटेरियम में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। इंदिरा गांधी तारामंडल या Patna तारामंडल एशिया के सबसे पुराने और सबसे बड़े तारामंडल में से एक है। यह लोकप्रिय रूप से तारामंडल के रूप में भी जाना जाता है, जिसका अर्थ है तारों का एक चक्र, और देश में सबसे बड़े और सबसे अच्छी तरह से बनाए रखा तारामंडल में से एक है। खगोल विज्ञान से संबंधित विषयों पर फिल्म शो की एक विस्तृत श्रृंखला यहाँ दिखाई जाती है। इसके अलावा आगंतुकों के लिए विभिन्न संबंधित विषयों पर प्रदर्शनियां भी आयोजित की जाती है। Patna तारामंडल में आधुनिक प्रक्षेपण प्रणाली, अच्छी तरह से बनाए रखा परिसर और एक ठाठ सभागार है। फिल्मों का प्रदर्शन करने के लिए यहाँ एक, एक विशाल गुंबद के आकार की स्क्रीन है, जिसमें आगंतुकों को आकर्षित सितारों, चंद्रमा और अन्य खगोलीय पिंडों से भरे आकाश को देखने का अद्भुत आनंद लेने के लिए छत पर देखने की जरूरत है। बिना परीक्षा दसवीं पास के लिए निकाली गई बम्पर रिक्तियां। दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे रायपुर मंडल और वैगन रिपेयर शॉप रायपुर में अप्रेंटिस के 413 पदों पर भर्तियां निकाली गई हैं। यह नियुक्तियां अलग अलग ट्रेड के लिए की जाएंगी। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार को इन पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन करना होगा। अप्रेंटिस की भर्ती में कोई परीक्षा नहीं होगी। यह भर्तियां दसवीं कक्षा और आईटीआई कोर्स के मार्क्स के आधार पर करवाई जाएगी। इन मार्क्स के आधार पर एक मेरिट बनेगी। इसमें रैंक के आधार पर उम्मीदवारों का चयन करवाया जाएगा। योग्य उम्मीदवार apprenticeship India dot O R G पर जाकर एक दिसंबर तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान या बोर्ड से दसवीं की परीक्षा पास होना या फिर संबंधित ट्रेड में आईटीआई सर्टिफिकेट प्राप्त करना अनिवार्य होगा। बिहार में कोरोना प्रभावितों की संख्या पहुंची दो लाख अठारह हजार के पार। बिहार में कोविड 19 प्रभावितों की संख्या में गिरावट देखने को मिल रही है। स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार बीते दिन के पिछले 24 घंटे में आठ सौ छियालीस लोग पॉजिटिव पाए गए हैं, जिसके बाद प्रभावितों की संख्या बढ़कर दो लाख अठारह हजार नौ सौ चौसठ पर पहुंच गई है। वहीं प्रभावित जिलों की संख्या की बात करें तो अररिया में पचहत्तर, अरवल में छह, औरंगाबाद में अठारह, बांका में ग्यारह, Begusarai में चौदह, Bhagalpur में इकतीस, भोजपुर में नौ, बक्सर में आठ, Darbhanga में पांच, पूर्वी चंपारण में चौदह, Gaya में चौबीस, Gopalganj में नौ, jamui में चौदह, jehanabad में सत्ताईस, kaimur में दो, khagaria में एक, kishanganj में नौ, lakhisarai में सात, मधेपुरा में सोलह, Madhubani में बारह, मुंगेर में आठ, Muzaffarpur में पैंतीस, nalanda में इक्यावन, nawada में पच्चीस, Patna में दो सौ तीन, purnea में छियालीस, rohtas में तेरह, saharsa में छिहत्तर, samastipur में तेरह, saran में सत्रह, shiekhpura में दस, sheohar में चार, Sitamarhi में चार, Siwan में तीन, supaul में सात, vaishali में सात, पश्चिम चंपारण में आठ मामले सामने आए हैं। वहीं एक्टिव मरीजों की बात करें तो सात हजार आठ सौ बयासी है। बिहार विधानसभा के दूसरे चरण में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, तेजस्वी यादव समेत कई दिग्गजों ने डाले वोट। बिहार विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण के तहत बीते दिन चौरानवे विधानसभा क्षेत्रों के लिए मतदान करवाए गए, जिसमें जिसमें मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी दीघा विधानसभा क्षेत्र से अपना मतदान किया है। इसके साथ ही आखिरी चरण में भी मतदान करने की उन्होंने अपील की। इसके साथ ही तेजस्वी यादव ने भी अपने भाई तेज प्रताप यादव और मां राबड़ी देवी के साथ वोट डाला, जहां पर उन्होंने बूथ नंबर 160 पर मतदान किया। इसके साथ ही बीते दिन उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी समेत अन्य दिग्गज नेताओं ने भी अपना वोट डाला। स्टेनोग्राफर भर्ती परीक्षा 2019 का रिजल्ट हुआ जारी। बिहार कर्मचारी चयन आयोग ने स्टेनोग्राफर भर्ती परीक्षा 2019 का रिजल्ट जारी कर दिया है। इसलिए यह परीक्षा में कुल मिलाकर 1605 अभ्यर्थियों ने सफलता पाई है। सफल अभ्यर्थियों को परीक्षा के अगले राउंड में स्किल टेस्ट देना होगा। इसके सफल होने पर ही उनको चयनित समझा जाएगा। अभ्यर्थियों की सुविधा के लिए रिजल्ट देख ले और उसको जानने के लिए लिंक भी साझा की गई है, जिसके बाद स्टेनोग्राफर भर्ती परीक्षा 2019 का रिजल्ट आयोग की आधिकारिक वेबसाइट पर B S S C dot B I H dot N I C dot I N पर देखा जा सकता है। इस परीक्षा में शामिल अभ्यर्थी इस वेबसाइट पर विजिट करके नाम, रोल नंबर आदि डिटेल्स भरकर अपना रिजल्ट आसानी से चेक कर सकते हैं।
आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे सृति झा की। सृति झा एक भारतीय अभिनेत्री है। इनका जन्म Begusarai नामक स्थान पर हुआ था। इन्होंने 2006 में एक धारावाहिक धूम मचाओ धूम में अपना अभिनय की शुरुआत की थी, जिसमें वो मालिनी शर्मा का किरदार निभा रही थी। उन्होंने स्कूल की पढ़ाई लक्ष्मण पब्लिक स्कूल से पूरी की। स्मृति वेंकटेश्वर कॉलेज नई दिल्ली से कला स्नातक स्तर की पढ़ाई कर चुकी है। वहीं अब तक उन्होंने धूम मचाओ धूम के अलावा जिया जरे, ज्योति, शौर्य और सुहानी, रक्त संबंध, दिल से दी दुआ, सौभाग्यवती भवा, बालिका वधु और वर्तमान में कुमकुम भाग्य और कुंडली भाग्य में काम कर रही है। दूसरे चरण की वोटिंग के दिन गरजे प्रधानमंत्री मोदी। बिहार विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण की वोटिंग की प्रक्रिया बीते दिन करवा दी गई है। वहीं बीते दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी दो जनसभाओं का संबोधन किया, जहां उन्होंने एनडीए के पक्ष में वोट डालने की मांग की। साथ ही उन्होंने जंगल राज लाने वालों से सतर्क रहने की भी अपील की है। उन्होंने महागठबंधन पर निशाना साधते हुए कहा कि बिहार में जंगल राज लाने वालों को भारत माता की जय और जय श्री राम से दिक्कत है। प्रदेश के लोगों को इससे सतर्क रहना चाहिए और इन्हें मुंहतोड़ जवाब देना चाहिए। आपको बता दें, saharsa में आयोजित चुनावी रैली को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उक्त बातें कही। इतना ही नहीं, उन्होंने यह भी कहा कि विपक्ष चाहता है कि यहाँ लोग जय श्री राम भी ना बोले, यह लोग सिर्फ अपने परिवार के लिए ही जीना चाहते हैं। इसके साथ ही उन्होंने डबल डबल युवराज को नकार, फिर बनेगी एनडीए की सरकार का भी नारा दिया है। अपनी रैली में राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री मोदी और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर साधा निशाना। बीते दिन दो वरिष्ठ पार्टी के वरिष्ठ नेताओं ने चुनावी जनसभा को संबोधित किया, जिसमें एक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तो दूसरे राहुल गांधी थे। इसी क्रम में राहुल गांधी भी बीते दिन कटिहार के बाद kishanganj में जनसभा को संबोधित करने पहुंचे थे, जहां राहुल गांधी ने मोदी सरकार और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर जमकर निशाना साधा, जिसके तहत उन्होंने कहा कि नीतीश जी और मोदी जी ने मिलकर बिहार को लूटा है, बिहार के किसान, मजदूर, छोटे दुकानदार को नष्ट किया है। जिसके बाद बिहार के युवाओं और किसानों ने मन बना लिया है कि महागठबंधन को चुनाव जिताना है और बिहार को बदलने का काम शुरू करना है। हमने कहा कि छत्तीसगढ़ की सरकार सीधे किसान के खाते में पैसे डाल चुकी है और बिहार की सरकार किसानों से पैसा छीन लेती है। प्रधानमंत्री मोदी ने नया कृषि बिल लाया है जो किसानों के हित में नहीं है। यह बिल मोदी जी के कुछ मित्रों के लिए ही है। तेजस्वी यादव ने दूसरे चरण के चुनाव के दौरान की ताबड़तोड़ रैलियां। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव लगातार चुनावी जनसभाओं का संबोधन करते नजर आ रहे हैं, जहां बीते दिन एक तरफ दूसरे चरण के लिए मतदान डाले गए, वहीं तेजस्वी यादव कई जनसभाओं का संबोधन करते भी देखे गए। इसी क्रम में supaul के चुनावी सभा में मंच से तेजस्वी यादव ने जनता से खूब सवाल पूछा, जहां जनता ने हर सवाल का जवाब नामे दिया। उन्होंने भीड़ से कारखाना लगाने, रोजगार देने आदि के बारे में सवाल पूछा तो भीड़ ने ना कहकर सीधा जवाब दिया। इतना ही नहीं, उन्होंने यह भी कहा कि दस तारीख को नीतीश कुमार की विदाई तय है। एनडीए के पंद्रह साल के शासन में गरीबी और बेरोजगारी बढ़ी है। जो व्यक्ति पंद्रह साल भी रोजगार नहीं दे सका, कारखाना नहीं लगा सका, भ्रष्टाचार नहीं रोक सका, वो अगले पंद्रह साल में भी कुछ नहीं कर सकता।
एमसीआई ने लेटर ऑफ परमिशन जारी करते हुए इस सत्र के 100 सीटों पर एमबीबीएस की पढ़ाई होने की कही बात। जननायक कर्पूरी ठाकुर मेडिकल कॉलेज अस्पताल में इसी सत्र से एमबीबीएस की पढ़ाई को एमसीआई ने हरी झंडी दिखा दी है, जिसके तहत सात सौ इक्यासी दशमलव दो पाँच करोड़ रुपए की लागत से सबैला में बने 500 बेड के जननायक कर्पूरी ठाकुर मेडिकल कॉलेज में भी अब यह सुविधा मिलेगी, जिसकी जानकारी एमसीआई ने पत्र जारी करके दे दी है। जानकारी देते हुए मेडिकल कॉलेज के प्राचार्य डॉक्टर गौरीकांत मिश्रा ने बताया है कि यह गौरव का पल है। एमसीआई ने मान्यता संबंधित लेटर ऑफ परमिशन मिल गई है। विभागीय आदेश के आलोक में जल्द ही आगे की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। प्राचार्य ने यह भी बताया कि एमसीआई के सचिव डॉक्टर आर के वत्स द्वारा पत्र में कहा गया है कि Jannayak Karpoori Thakur medical college and hospital को बिहार नेशनल मेडिकल कमीशन की medical assessment and rating board ने औपचारिक अनुमति देने का निर्णय लिया है। इसके तहत सौ छात्र छात्राओं का नामांकन सत्र दो हज़ार बीस इक्कीस में लिया जा सकता है। यह अनुमति प्रारंभिक तौर पर मात्र एक साल के लिए दी गई है। कोविड 19 प्रभावित के पोलिंग बूथ पर जाकर वोट देने को हुई सराहना। लोकतंत्र के महापर्व में हिस्सा बनने जदयू सांसद सुनील कुमार पिंटू का जज्बा सुर्खियां बटोर रहा है। जदयू सांसद सुनील कुमार पिंटू कोविड 19 पॉजिटिव पाए गए थे, जिसके बाद भी वो मतदान केंद्र तक अपने मताधिकार का इस्तेमाल करने पहुंचे थे। पिछले सत्ताईस अक्टूबर को उनका कोविड 19 टेस्ट पॉजिटिव आया था, जिसके कारण Muzaffarpur में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कार्यक्रम में वो शामिल नहीं हो सके थे। चिकित्सकों की सलाह पर डीएम की इजाजत लेकर जदयू सांसद ने अपने मताधिकार का इस्तेमाल किया। आपको बता दें, निर्वाचन आयोग से भी कोरोना पॉजिटिव मरीज को चार से पांच बजे के बीच मतदान कराने का निर्देश मिला था। लोक, लोकतंत्र के प्रति आस्था को लेकर सांसद के इस जज्बे का हर कोई सराहना कर रहा है। जदयू सांसद थे। इसके साथ ही वो मीडिया से बात करते हुए उन्होंने बताया कि लोकतंत्र के महापर्व में अपनी हिस्सेदारी निभाने के लिए तैयार हुए, क्योंकि हर किसी को अपने वोट मताधिकार का प्रयोग करना चाहिए। शत्रुघ्न सिन्हा ने बिहार चुनाव में कांग्रेस और राजद की संभावित जीत पर दिया बयान। शत्रुघ्न सिन्हा के बेटे और कांग्रेस के बांकीपुर विधानसभा सीट से उम्मीदवार लव सिन्हा के भी बीते दिन किस्मत ईवीएम मशीन में कैद हो गई है। वहीं मीडिया से बातचीत के दौरान शत्रुघ्न सिन्हा ने लालू यादव को अपना करीबी मित्र बताया और साथ ही अपने बेटे लव सिन्हा को बिहार का बेटा भी बताया। इसके साथ ही शत्रुघ्न सिन्हा ने अपने इंटरव्यू में यह दावा भी किया कि बिहार में महागठबंधन की सरकार आएगी तब भी कई सालों बाद बिहार विकास की राह पर फिर चलेगा। खबरों की माने तो शत्रुघ्न सिन्हा ने अपने इंटरव्यू में कहा कि बहुत खुशी की बात है कि मेरे और मेरे परिवार के लिए बिहार की जनता ने हमारे बेटे लव को स्वीकार किया है। ईवीएम पर दिग्विजय सिंह के सवाल पर मांझी ने दी अपनी प्रतिक्रिया। कांग्रेस के दिग्गज नेता और मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह ने ईवीएम हैक होने की आशंका जताई थी। दिग्विजय सिंह ने ट्वीट में लिखा है कि ईवीएम में चिप है, इसलिए वो हैक हो सकती है। यही वजह है कि विकसित देश ईवीएम में चुनाव नहीं करवा पाते हैं, जबकि छोटे देश भारत में ईवीएम से चुनाव होते हैं, जिस पर जीतन राम मांझी ने भी ट्वीट किया है। उन्होंने लिखा, दिग्गी राजा, बिहार चुनाव का परिणाम आया नहीं कि रोना भी शुरू कर दिया। बिहार चुनाव परिणाम से पहले यह तय कर लीजिए कि आप को अपने युवराज और बिहार वाले युवराज को इटली भेजना है या पाकिस्तान, क्योंकि बिहार पर आपकी गठबंधन की हार तय है।
तेजस्वी यादव ने पिछले पंद्रह साल में विकास नहीं होने की कही बात। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने पिछले पंद्रह साल में विकास नहीं होने की बात कही है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि पिछले पंद्रह साल में बिहार में विकास का कोई काम नहीं हुआ है, जबकि साठ से अधिक घोटाले जरूर हुए हैं। अगर महागठबंधन की सरकार बनती है तो कैबिनेट की पहली बैठक में दस लाख युवाओं को रोजगार दिया जाएगा। पढ़ाई, कमाई और सिंचाई हमारी प्राथमिकता में शामिल होगी। बिहार में कल कारखाने भी लगवाए जाएंगे और supaul के त्रिवेणीगंज, saharsa में सिमरी बख्तियारपुर और मधेपुरा के मधेपुरा, बिहागंज, कुमारखंड और आलमनगर में राजद प्रत्याशी के समर्थन में चुनावी सभा को संबोधित कर रहे थे। अपना बयान जारी करते हुए उन्होंने कहा कि आज बिहार में पलायन हो रहा है, शिक्षा व्यवस्था को पूरी तरह से चौपट कर दिया गया है। Madhubani की सभा में नीतीश कुमार पर फेंका गया प्याज। बिहार विधानसभा चुनाव 2020 के दूसरे चरण के बीच तीसरे चरण के लिए प्रचार प्रसार भी जारी रहा। इसी सिलसिले में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बीते दिन Madhubani में एक रैली को संबोधित करने पहुंचे थे। इस दौरान जनसभा में मौजूद एक शख्स ने नीतीश कुमार को निशाना बनाते हुए उन पर प्याज फेंका, हालांकि वो बच गए। इसी बीच नीतीश कुमार ने सुरक्षाकर्मियों ने उन शख्स को पकड़ने का प्रयास किया, लेकिन नीतीश कुमार कहते नजर आए कि फेंकने दो, जितना फेंकना है फेंकने दो। दरअसल नीतीश कुमार Madhubani जिले के हरलाखी विधानसभा क्षेत्र में जनसभा को संबोधित करने पहुंचे थे, जहां पर यह वाकया हुआ। purnea के बायसी में गरजे असदुद्दीन ओवैसी। तीसरे और आखिरी चरण के चुनाव के लिए प्रचार में सभी दल ने पूरी ताकत झोंक दी है। पार्टी के राष्ट्रीय स्तर से लेकर प्रदेश स्तर के नेता लगातार विभिन्न क्षेत्रों में रोड शो, नुक्कड़ सभा कर लोगों को पार्टी प्रत्याशी के पक्ष में वोट करने की अपील करते देखे गए हैं। वहीं दूसरी तरफ ओवैसी ने भी जेडीएसएफ समर्थित उम्मीदवारों को जिताने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा दिया। इसी कड़ी में purnea के बायसी विधानसभा क्षेत्र में ओवैसी ने जनसभा का संबोधन के दौरान उन्होंने लोगों से जेडीएसएफ की सरकार बनाने की अपील करते हुए कहा कि जब बायसी से एआईएमआईएम के उम्मीदवार सैयद रुकनुद्दीन जीतकर Patna आएंगे तो यहां की समस्याओं को लेकर वहां के लोगों से आंखों में आंख डालकर बात करेंगे। यादव ब्रदर्स के खिलाफ जदयू पहुंचा चुनाव आयोग। बिहार विधानसभा चुनाव 2020 के दूसरे चरण का मतदान बीते दिन करवाया गया। इसी कड़ी में बीते दिन जदयू नेता और बिहार सरकार के मंत्री नीरज कुमार तेजस्वी और तेज प्रताप यादव के खिलाफ चुनाव आयोग पहुंचे, जहां उन्होंने आरोप लगाया कि लालू प्रसाद यादव के दोनों बेटे तेजस्वी यादव और तेज प्रताप यादव ने अपने चुनावी हल्फनामे में जो भी जानकारी साझा की है वो सरासर गलत है और इसकी जांच की जानी चाहिए, क्योंकि उन्होंने संपत्ति छिपाई है। आपको बता दें, बिहार सरकार के सूचना जनसंपर्क विभाग के मंत्री नीरज कुमार सिंह, पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव श्री आफाक अहमद खान, राष्ट्रीय सचिव श्री संजय वर्मा, प्रदेश महासचिव डॉक्टर नवीन कुमार आर्य और प्रोफेसर सुहेली मेहता समेत अन्य चुनाव आयोग के अधिकारी के पास पहुंचे थे, जहां उन्होंने कार्रवाई करने की मांग की है।
पप्पू यादव ने नीतीश और तेजस्वी को लिया निशाने पर। जनाधिकार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पप्पू यादव ने बीते दिन तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार पर निशाना साधा है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि जो नेता आज हेलीकॉप्टर में बैठे वोट मांगने आ रहे हैं, वो लॉकडाउन में कहा थे। बंदी के दौरान तो देश की गरीबी जनता से सरकार और विपक्ष दोनों ने मुंह फेर लिया था। किसी को देहाती मजदूर और रिक्शा ठेला चालकों की चिंता नहीं हुई। उस विपरीत परिस्थिति में मैं और मेरी पार्टी के कार्यकर्ता जरूरतमंदों की सेवा में लगे हुए थे। हमने घर घर जाकर राहत सामग्री पहुंचाई। हम सेवादार हैं और हमेशा जनता की सेवा में लगे रहते हैं। प्रगतिशील लोकतांत्रिक गठबंधन के संयोजक पप्पू यादव ने अपनी प्रतिज्ञा यात्रा के दौरान kishanganj, कटिहार, supaul, purnea, Darbhanga में जनसभा में उक्त बातें कही। इतना ही नहीं, उन्होंने सरकार बनने पर चीनी मिलों को दोबारा से खोलने का भी वादा किया। नीतीश कुमार पर प्याज फेंकने वाली घटना की चिराग पासवान ने की निंदा। Madhubani के हरलाखी विधानसभा क्षेत्र में बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर एक शख्स ने प्याज फेंका था, जिसके बाद अफरा तफरी का माहौल शुरू हो गया। वहीं इस पूरे मामले पर चिराग पासवान ने निंदा की है। लोजपा नेता चिराग पासवान ने कहा कि नीतीश कुमार पर प्याज फेंकना गलत है, इस तरह की घटना नहीं होनी चाहिए। लोगों में नीतीश कुमार के प्रति बहुत गुस्सा है, लेकिन आक्रोश व्यक्त करने का सबसे अच्छा तरीका मतदान है। इस तरह की घटना कहीं भी उचित नहीं है। यह आक्रोश को नीतीश कुमार पहले समझते तो यह नौबत नहीं आती। दिक्कत यह है कि नीतीश कुमार किसी की सुनते नहीं है। वहीं चिराग पासवान ने नीतीश के फिर से मुख्यमंत्री बनने की बात पर कहा कि आप एक बात लिख लीजिए कि नीतीश कुमार मुख्यमंत्री नहीं बनने वाले हैं। दूसरे चरण के चुनाव के बाद निर्वाचन पदाधिकारी ने की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बिहार के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी एच आर श्रीनिवासन ने दूसरे चरण के मतदान पूरा होने के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन करवाया था, जिसमें उन्होंने कहा कि ग्रामीण इलाकों में मतदाता में उत्साह देखने को मिला, साथ ही साथ मतदाताओं ने भाग भी लिया। इसके साथ ही हर एक मतदान केंद्र पर पैरामिलिट्री फोर्स की तैनाती भी की गई थी। इस चरण में दो सौ उन्नीस उपचार संहिता उल्लंघन के मामले दर्ज किए गए हैं। हालांकि उन्होंने यह भी बताया कि दूसरे चरण में बहुत कम ईवीएम खराब होने की शिकायत सामने आई है, जिसके तहत चुनाव को सफलतापूर्वक पूरा करवाया गया। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, सत्रह जिलों की चौरानवे सीटों पर बीते दिन मतदान की प्रक्रिया पूरी करवा ली गई है, जहां पर कुल मिलाकर चौदह सौ तिरसठ उम्मीदवारों की किस्मत का फैसला ईवीएम में बंद हो गया है। रोहित शर्मा के ऑस्ट्रेलियाई दौरे पर बोले सौरव गांगुली। यूएई में हो रहे आईपीएल अब अपने अंतिम पड़ाव में पहुंच चुका है, जिसके बाद टूर्नामेंट के प्लेऑफ मुकाबले खेले जाएंगे। आईपीएल का आखिरी मुकाबला दस नवंबर को खेला जाएगा और इसके बाद टीम इंडिया ऑस्ट्रेलिया के दौरे पर जाने वाली है। इस दौरे की शुरुआत सत्ताईस नवंबर से होने वाली है। वहीं इसी बीच बीसीसीआई ने चोट के चलते टीम के उपकप्तान और सलामी बल्लेबाज रोहित शर्मा को नहीं चुना है। हालांकि ऑस्ट्रेलियाई दौरे पर क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के अध्यक्ष और पूर्व कप्तान सौरव गांगुली ने अपनी राय रखी है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि हम रोहित शर्मा की चोट की निगरानी कर रहे हैं। रोहित के लिए हम चाहते हैं कि वो ऑस्ट्रेलिया दौरे के लिए फिट हो। अगर वो फिट है तो मुझे यकीन है कि चयनकर्ता उनकी स्थिति पर फिर से विचार करेंगे। रोहित शर्मा आईपीएल में किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ डबल सुपर ओवर मैच के बाद नहीं खेले। इस मैच के बाद उनकी हैमस्ट्रिंग की चोट उभर कर सामने आ गई।
व्हाट्सएप चैटिंग अब अपने आप होगी गायब। ऑनलाइन मैसेजिंग ऐप व्हाट्सएप पर एक और दिलचस्प फीचर जुड़ गया है। इस फीचर की मदद से कोई भी अपनी चैटिंग को आसानी से गायब कर सकता है। साझा की गई रिपोर्ट के अनुसार यह फीचर वर्तमान के डिलीट फॉर एवरीवन के फीचर से बिल्कुल अलग होने वाला है। कंपनी ने के बारे में बताते हुए व्हाट्सएप का यह नया फीचर जल्द ही आपको देखने को मिल जाएगा। इस नए फीचर का नाम डिसअपियरिंग मैसेज होगा। इस फीचर की खास बात यह होगी कि गायब होने वाले चैटिंग का कोई निशान नहीं छूटेगा, जैसा कि मैसेज डिलीट करने पर सामने वाले को पता चल जाता है, मगर डिसअपियरिंग मैसेज में ऐसा नहीं हो पाएगा। इसके साथ ही डिसअपियरिंग मैसेज फीचर ऑन करने के बाद कोई भी चैटिंग सात दिन बाद अपने आप ही डिलीट हो जाएगी। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव तीन नवंबर को 22 कैरेट के लिए प्रति दस ग्राम उनचास हजार नौ सौ पचास रुपए था। वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति दस ग्राम पचास हजार नौ सौ पचास रुपए था। वहीं अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो इकसठ हजार नौ सौ रुपए था। इसके अलावा राजधानी Patna में पेट्रोल की कीमत तिरासी दशमलव सात तीन रुपए प्रति लीटर थी। वहीं डीजल छिहत्तर दशमलव एक शून्य। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है साहिल कुमार, विकास यादव, विजय कुमार, दीपक कुमार, अनुप कुमार, रंजन कुमार, राजेश कुमार, रंजन, गौतम कुमार, पंकज कुमार, सोमनाथ कुमार, बिट्टू कुमार, अशफाक राज, मुन्ना पंडित, शशिकांत कुमार, सौरभ कुमार, रेखा रॉय, सुनील कुमार, कुणाल कुमार, गोविंद कुमार। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, मगर आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार कोविड नाइन्टीन के माहौल में करवाए गए विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण में आपके बूथ पर वोटिंग के दौरान कोविड नाइन्टीन से बचाव के लिए जारी किए गए प्रोटोकॉल का पालन हुआ या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। अगर आप ये वीडियो हमारा यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पर देख रहे हो तो इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।